बच्चों, आज का चैप्टर है how much can you carry. तो लेट्स स्टार्ट द चैप्टर. पहले हम आपको एक कहानी सुनाना चाहेंगे, जो कहानी है the clever donkey and his heavy sack. Sack means होता है थैला। एक चालाक डोंकी और उसका थैला, ये हमारी कहानी है। Sandesh has a donkey, it carries sack full of salt on its back. Sandesh के पास एक डोंकी होता है जो अपनी पीठ पर नमक से भरा हुआ थैला लेकर के चलता है। On the way the market they have to cross a river. रास्ते में on the way to the market they have to cross a river, उनको एक नदी पार करनी होती है। One day while crossing the river the donkey slipped and fell into the river. एक दिन नदी पार करते समय जो डोंकी होता है वो स्लिप हो करके नदी में गिर गया। When it got up, जैसे ही वो उठा, the sack felt very light. Light means हल्का। The sack felt very light, जो थैला होता है वो बहुत ही हल्का लगा। क्या लगा? बहुत ही हल्का। तो अभी तक आपने ये देखा, जो डोंकी होता है वो अपनी पीठ पर एक थैला जो कि सॉल्ट यानी नमक से भरा हुआ है उसको लेकर के जा रहा होता है और नदी के पास वो स्लिप होकर के नदी में गिर जाता है। फिर क्या हुआ, जब वो नदी में गिर जाता है तो उसके साथ उसका थैला भी नदी में गिर गया। अब जब थैला भी उसका नदी में गिर गया तो जो उसमें सॉल्ट रखा था, आप जानते हो जब सॉल्ट पानी में जाता है या पानी में आप डालते हो उसको तो वो क्या होता है, डिज़ोल्व होता है, धीरे धीरे घुलने लगता है, ठीक है ना। तो घुलने लगता है तो वो पानी में घुलता है। तो ऐसे ही उस थैले में जो रखा था सॉल्ट वो पानी में डिज़ोल्व हो गया, उसकी वजह से थैला क्या हो गया, लाइट हो गया, हल्का हो गया।
फिर पूछा गया कि guess why the sack felt lighter. Why, what is the reason the sack felt lighter? Because the salt dissolved in water. The donkey was very happy. Donkey क्या हुआ? बहुत खुश हुआ। This also gave it an idea. उसने उसको एक आइडिया मिल गया। This gave it an idea. इस चीज़ ने, इस इंसिडेंट ने उसको एक आइडिया दिया। Next day while crossing the river the clever donkey decided to take a dip. Dip माने होता है डुबकी लगाना। अगले दिन क्या हुआ, जब डोंकी को लगा कि हम जब इस रिवर में या पानी में डिप लगाएँगे तो हमारा ये जो थैला है, जो बैग है, वो हल्का हो जाएगा। तो अगले दिन उसने क्या किया, उसने डिसाइड किया हम इस वाटर में डिप लगाएँगे, डुबकी लगाएँगे। Next what happened, this time Sandesh understood the donkey's trick. Sandesh को क्या हुआ कि उस डोंकी का ट्रिक पता चल गया। देखो यहाँ पे ये जो संदेश है, इसने कहा हाँ, let me teach it a lesson, मुझे एक पाठ पढ़ाने दो या मुझे उस डोंकी को एक सबक सिखाने दो, मुझे सिखाना है। Next day Sandesh put sack of woollen cloth in place of salt. अब क्या किया संदेश ने, उस सॉल्ट के जगह पर वुलन क्लॉथ माने जो ऊनी कपड़े होते हैं, जो ब्लैंकेट्स टाइप के कपड़े होते हैं, उसने उस थैले में उसको रख दिया। अब बताओ बच्चों क्या हुआ होगा? Now what would happen to the donkey when it dipped into the river? अब क्या हुआ होगा जब उस रिवर में डुबकी लगाया होगा तो लाइटर फील हुआ होगा या हैवियर फील हुआ होगा? तो the answer is the donkey will feel heavier because woolen cloth will absorb water. Woollen cloth क्या करेगा? वाटर को एब्जॉर्ब कर लेगा, उसको सोख लेगा, उसकी वजह से क्या होगा, वो हैवी हो जाएगा, ठीक है ना। एब्जॉर्ब करेगा वाटर को। एब्जॉर्ब मीन्स होता है उसको पानी को सोख लेना, ठीक है।
हम्म, तो अब आपको इस कहानी से एक संदेश और भी मिलता है कि हमें किसी को धोखा नहीं देना चाहिए। हम किसी के साथ जैसा गलत करेंगे तो हमारे साथ भी गलत होगा। जैसा कि उस डोंकी ने किया कि वो डिप लगाता था पानी में ताकि वो सॉल्ट जो है डिसॉल्व हो जाए पानी में और उसका वेट कम हो जाए। तो नेक्स्ट टाइम उसको क्या मिला, वुलन क्लॉथ दे दिया, वो पानी को एब्जॉर्ब कर लिया और हैवियर हो गया और भारी हो गया। हम नेक्स्ट यहाँ पे आप देखो एक राजू नाम का छोटा बच्चा है, ये राजू है और ये सी सॉ है जो आपके स्कूल में भी इस तरह का झूला बना हुआ है। तो उसमें यहाँ ये राजू बैठा हुआ है, ठीक है ना, ये राजू बैठा हुआ है और राजू चाहता है कि इस साइड भी कोई आकर के बैठे ताकि वो ऊपर साइड में जाए, ठीक है। लिखा है ना, Raju needs a friend to ride a seesaw. Raju को एक फ्रेंड की ज़रूरत है, ठीक है। फिर क्या हुआ, Rani comes to help Raju. Rani आती है राजू की मदद करने के लिए। ये देखिए रानी आकर के यहाँ बैठी हुई है। रानी आकर के यहाँ बैठी हुई तो है, लेकिन राजू अपनी जिस पोजीशन पर है उसी पर बना हुआ है, थोड़ा सा भी राजू ऊपर नहीं उठा। Rani comes to help Raju but still Raju can not ride it. लेकिन राजू जो है ऊपर लिफ्ट नहीं हुआ। Can you tell why? Circle the correct answer. क्या आप बता सकते हो कि राजू ऊपर लिफ्ट क्यों नहीं हुआ? Yes, the answer is very simple, because Raju is, this is Raju, Raju is heavier than Rani. Raju जो है वो रानी से ज़्यादा हैवी है, भारी है, इसीलिए Raju can not ride it. तो यहाँ पे हैवी कौन है? राजू। हैवियर कौन है? राजू। लाइटर कौन है? लाइट कौन है? हल्का कौन है? रानी। तो सर्कल द करेक्ट आंसर, आपको सर्कल करना है यानी गोला करना है जो सही हो। राजू इज हैवियर और लाइटर देन रानी, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Raju is heavier. आप इसको क्या करेंगे? सर्कल कर देंगे, ठीक है ना। It is clear, heavier, Raju is heavier.
Aslam comes to help them. अब क्या हुआ कि ये जो राजू है, राजू तो लिफ्ट नहीं हुआ, राइड नहीं कर पाया। अब उसकी मदद करने के लिए आता है कौन है? Aslam. Aslam comes to help them. Aslam उनकी मदद करने के लिए आता है। लुक एट द पिक्चर, आप पिक्चर में देखो, ये कौन है? ये राजू है। ये कौन है? ये रानी है। ये असलम आता है। असलम आके रानी के पास बैठ जाता है। Can you tell why the seesaw turned this way? तो जो सीसा इस तरीके से था, जब पहले केवल राजू बैठा हुआ था तो इस हिसाब इस तरह से था, फिर रानी भी आके बैठ गई, ठीक है, तब भी इस कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि Raju is heavier than Rani. अब क्या हुआ कि इस पे असलम भी आके बैठ गया। अब क्या हुआ कि ये जो सी सॉ है ये लिफ्ट कर गया। अब ये देखो, ये थोड़ा सा लिफ्ट हुआ यहाँ पे। Can you tell why the seesaw turn this way? क्यों हुआ? क्योंकि अब ये जो राजू है इसका वेट कम हो गया इन दोनों के वेट से, यानी यहाँ पे ये दोनों लोगों का जो भार है, जो वेट है, वो ज़्यादा है किसके वेट से? राजू के वेट से, ठीक है ना। Can you tell why the seesaw turn this way? Question, it is asking the question, can you tell why, क्या आप बता सकते हो why the seesaw turned this way? जो सी सॉ है, जो ये झूला है, वो इस तरीके से टर्न क्यों हुआ? तो आपको यहाँ पे इन सर्कल करना है, सर्कल बनाना है जो करेक्ट होगा। राजू इज हैवियर और lighter than Rani and Aslam together. Raju is heavier, क्या राजू हैवियर है? अगर वो हैवियर होता तो वो ऊपर नहीं उठता, ठीक है ना, ऊपर लिफ्ट नहीं होता। लाइटर यानी वो हल्का है, तो हम लाइटर को इन सर्कल कर देंगे। Raju is lighter than Rani and Aslam together. Rani और असलम दोनों को अगर साथ में मिला दिया जाए तो राजू क्या है? लाइटर है। ओके, देखो अब यहाँ पे ये जो सी सॉ है वो इस तरीके से है, है ना, ऐसे नहीं है, ठीक है। यानी जो।